जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपकी अपने YouTube channel Ajay Verma double six double six पे। तो साथियों, आज हम सब एक नई वीडियो सीरीज शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम आपको biology यानी कि जीव विज्ञान का कक्षा बारहवीं से रोज़ एक वीडियो आपको अपलोड कर दिया जाएगा, जिससे आपको पढ़ने में सुविधा होगी। चलिए साथियों, बिना समय खर्च के वीडियो स्टार्ट करते हैं। साथियों, जो कक्षा बारहवीं का जो पहला चैप्टर है, पहले चैप्टर का नाम है पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, यानी कि जो आपका अध्याय एक होने वाला है, जो आपका अध्याय एक होगा, अध्याय जो पहला होगा, पाठ का नाम है साथियों पुष्पी पौधों में, पुष्पीय पौधों में, पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, लैंगिक जनन, यानी कि ठीक है साथियों, यानी जो हमारे चैप्टर का नाम है वो है पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन। तो सबसे पहले साथियों हम पुष्प की संरचना समझेंगे कि पुष्प होता कैसे है, पुष्प किन पौधों में पाया जाता है, ये हम समझेंगे इस पूरे वीडियो में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखते हैं साथियों, जो सबसे पहले समझते हैं पुष्प की संरचना, पुष्प की संरचना समझते हैं कि पुष्प की संरचना यानी कि पुष्प होता क्या है। तो लखियों साथियों, जितने भी आवृतबीजी पौधे होते हैं, यानी कि पौधे जो होते हैं, पौधे दो प्रकार के होते हैं। तो पौधे होंगे वो पौधे दो प्रकार के होंगे, यानी कि जो पौधे होते हैं वो पौधे दो प्रकार के होते हैं। एक जो होता है वो होता है अनावृतबीजी पौधा, अनावृत बीजी, अनावृतबीजी पौधा होता है एक, और दो दूसरा पौधा होता है वो होता है आवृतबीजी, आवृत बीजी, यानी जो पौधा होता है, पौधे दो प्रकार के होते हैं, एक अनावृतबीजी पौधा होता है, जो दूसरा होता है वो आवृतबीजी पौधा होता है। पूरे चैप्टर में हमें आवृतबीजी पौधों का अध्ययन करना है, ठीक है साथियों। तो हम आवृतबीजी पौधों का अध्ययन करेंगे। जो आवृतबीजी पौधे होते हैं उनमें पुष्प लगता है, और जो पुष्प होते हैं वो पौधों में जननांग का कार्य करते हैं, ठीक है, जिनसे नए पौधे की उत्पत्ति की जा सकती है, ठीक है साथियों। तो स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो वीडियो को रफ करते हैं। तो एक बात स्पष्ट हो गई कि पुष्पी पौधों में, यानी कि कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनमें पुष्प लगता है। पुष्प किन पौधों में लगता है? जो आवृतबीजी पौधे होते हैं उनमें पुष्प लगता है। यानी कि इस पूरे चैप्टर में हम कैसे पौधों का अध्ययन करेंगे, जो आवृतबीजी पौधे होते हैं हम उनका अध्ययन करेंगे। तो चलिए साथियों, पुष्प की संरचना समझते हैं कि पुष्प होता कैसे है, पुष्प का पौधों में क्या कार्य होता है, क्या पौधों के लिए पुष्प आवश्यक होते हैं, इनका हम अध्ययन करेंगे, ठीक है। यानी कि थोड़ा लिख लेते हैं कि आवृतबीजी पौधों में, सॉरी देखेंगे पादप जात में, पादप जाति में, पादप जाति में आवृतबीजी पौधे, आवृतबीजी, आवृतबीजी पौधे पौधे विशिष्ट होते हैं, विशिष्ट होते हैं। यानी कि पादप जात में जो आवृतबीजी पौधे होते हैं वो विशिष्ट होते हैं, क्योंकि साथियों इनमें पुष्प लगता है और पुष्प का कार्य होता है जनन करना, ठीक है। यानी कि जो पादप जात होता है इसमें जो आवृतबीजी पौधे होते हैं वो विशिष्ट होते हैं, क्योंकि इनमें पुष्प लगते हैं, जिनमें, जिनमें पुष्प लगते हैं, जिनमें पुष्प लगते हैं, जिनमें पुष्प लगते हैं। तथा निषेचन के पश्चात, यानी कि पौधों में जो परागण होता है, यानी कि जो निषेचन होता है, निषेचन के पश्चात पौधा जो होता है उनमें निषेचन में पुष्प जो होता है वो सहायक होता है, सहायक, सहायक होता है जनन करने में, ठीक है साथियों। निषेचन के पश्चात, निषेचन के पश्चात, निषेचन के पश्चात अंडाशय, निषेचन के पश्चात अंडाशय फल में, फल में तथा बीजांड, तथा बीजांड बीज में परिवर्तित हो जाते हैं, बीजांड बीज में, में परिवर्तित हो जाते हैं, परिवर्तित, परिवर्तित हो जाते हैं, हो जाते हैं, ठीक है। यानी कि जो पुष्प की संरचना होती है, थोड़ा सा हम बेसिक इंट्रो समझ लेते हैं ना, कि जो पादप जात होता है उसमें कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनमें पुष्प लगता है, और जिनमें पुष्प लगता है उन पौधों को कहा जाता है आवृतबीजी पौधे, जिनमें पुष्प लगता है। तो क्या होता है, पुष्प जो होता है वो जनन में भाग लेते हैं, जनन भाग लेते हैं ताकि नया पौधा उगाया जा सके। तो जिनमें पुष्प लगते हैं, निषेचन के पश्चात जो पुष्प होता है पुष्प के अंदर अंडाशय पाया जाता है, जो अंडाशय होता है वो फल में परिवर्तित हो जाता है तथा जो बीज में जो बीजांड पाया जाता है वो बीज में परिवर्तित हो जाता है। आगे के लेक्चर में इसे हम समझेंगे आसानी से, ठीक है। तो इसे रफ करते हैं, आगे समझते हैं।
पुष्प की संरचनाएं के साथियों चलिए हम एक चित्र के माध्यम यानी कि पुष्प के चित्र के माध्यम से समझते हैं कि पुष्प में कौन-कौन से भाग पाए जाते हैं। एक पुष्प होता है तो पुष्प के कितने भाग होते हैं इसे हम समझेंगे, ठीक है। चलिए एक इस चित्र के माध्यम से समझते हैं। चलिए साथियों, तो मैं ड्रा कर रहा हूँ पुष्प, एक पुष्प का चित्र ड्रा कर रहा हूँ, इसके माध्यम से मैं आपको समझाने का प्रयास करूँगा। तो आप सब भी हमारे साथ साथ ड्रा करते रहिए, शायद आसानी होगी ड्रा करने में पुष्पों को। इसे रब कर देते हैं, आगे हम ड्रा करते हैं चित्र, ठीक है, छापने में आसानी हो। हम्म, ये जो होते हैं साथियों, ये होते हैं पुंकेसर। साथियों जो एक पुष्प होता है उसमें मुख्यतः चार भाग होते हैं, शायद जो आपको विजुअल हो रहे होंगे, दिखाई दे रहे होंगे। चलिए इनका नामकरण करता हूँ। तो साथियों आपको सबसे मध्य में जो भाग दिखाई दे रहा होगा ये, इसे बोला जाता है स्त्री केसर, ठीक है, या जायांग बोला जाता है। तो मध्य का भाग आपको दिखाई दे रहा है, इसे स्त्री केसर, स्त्री केसर या जायांग कहा जाता है, जायांग, इसे स्त्री केसर या जायांग कहा जाता है। जो आपको मध्य का पूरा भाग दिखाई दे रहा है, ये पुष्प का स्त्री केसर या जायांग होता है, जिसे हम मादा जननांग भी कहते हैं। इसके अलग अलग भाग होते हैं, आगे समझेंगे, ठीक है। तथा जो इसके अगल बगल जो डंठलनुमा संरचनाएं आपको दिखाई दे रही होंगी, उन्हें बोला जाता है पुमंग। ये पुष्प का नर जननांग होता है, जिसे हम बोलते हैं पुमंग, ठीक है।
इसे पुंकेसर भी कहा जाता है तथा ये जो पुष्प का नर जननांग होता है, ठीक है। तथा जो ये आपको अगल बगल पंखुड़ियां दिखाई दे रही हैं इन्हें कहा जाता है दल, ठीक है, इन्हें कहा जाता है दल। तथा ये एक से अधिक होती हैं, यानी कि एक पुष्प में अनेकों पाई जाती हैं, इसलिए इन्हें कहा जाता है दलपुंज, ठीक है। यानी कि जो आपको पंखुड़ियां दिखाई दे रही हैं इन्हें कहा जाता है दलपुंज। तथा जो पुष्प का सामान्यतः जो हरा वाला भाग होता है उसे बोला जाता है बाह्य दलपुंज, बाह्य दलपुंज। तो इस प्रकार से एक पुष्प में साथियों मुख्यतः चार भाग होते हैं, मुख्यतः चार भाग होते हैं। जैसे हुआ आपका पुमंग जिसे हम नर जननांग बोलते हैं, दूसरा हुआ स्त्री केसर जायांग जिसे हम मादा जननांग बोलते हैं, तथा एक दलपुंज होते हैं पुष्प में और एक बाह्य दलपुंज होता है, ठीक है साथियों, बाह्य दलपुंज कहा जाता है, ठीक है। हाँ ठीक है, बाह्य दल पुंज कहा जाता है। यानी कि एक पुष्प में कितने भाग होते हैं, तो एक पुष्प में सामान्यतः चार भाग पाए जाते हैं या एक पुष्प के चार भाग होते हैं। एक होता है पुमंग जिसे हम पुष्प का नर जननांग बोलेंगे, दूसरा भाग होता है स्त्री केसर जिसे हम पुष्प का मादा जननांग या जायांग बोलते हैं, तथा जो अगल बगल जो पंखुड़ियां होती हैं उन्हें दलपुंज कहा जाता है, तथा नीचे का जो सामान्यतः हरा वाला भाग होता है उसे बाह्य दल पुंज कहा जाता है। अब इनका हम अगले वीडियो में यानी कि जो आने वाली वीडियो होंगी इन्हें आसानी से हम सब समझेंगे कि आखिर पुमंग क्या होता है, स्त्री केसर क्या होता है, बाह्य दलपुंज क्या होता है, दलपुंज क्या होता है, इनका पुष्प में क्या कार्य होता है, पुष्प में कौन सा कार्य करते हैं, इनके बारे में हम समझते हैं एक एक करके, ठीक है साथियों। तो स्क्रीनशॉट लेना हो स्क्रीनशॉट लीजिए, नहीं तो इसे रफ करते हैं। तो हेडिंग थी पुष्प की संरचना, हेडिंग क्या थी, पुष्प की संरचना, पुष्प की संरचना यानी कि एक पुष्प होता है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, इसका हम सब अध्ययन कर रहे हैं। तो एक जो पुष्प होता है वो मुख्यतः चार भागों से मिलकर बना होता है। एक पुष्प कितने भागों से मिलकर बना होता है, तो एक पुष्प मुख्यतः चार भागों से मिलकर बना होता है, ठीक है। जैसे जो पहला भाग होता है उसे बोला जाता है जायांग, जायांग, जायांग को बोला जाता है, जायांग को बोला जाता है स्त्री केसर। तथा जो पुष्प का दूसरा भाग होता है इसे बोला जाता है पुमंग, पुमंग या पुंकेसर कहा जाता है। तथा पुष्प का जो तीसरा भाग होता है इसे बोला जाता है दलपुंज, दलपुंज, ये भी पुष्प का भाग होता है। तथा एक होता है बाह्य दलपुंज, बाह्य दलपुंज, पुंज। इस प्रकार से एक पुष्प के मुख्यतः चार भाग होते हैं। जायांग, जिसे हम पुष्प का मादा जननांग बोलते हैं, जिसे पुष्प का मादा जननांग कहा जाता है, जननांग, जिसे पुष्प का मादा जननांग कहा जाता है। तथा जो पुमंग होता है इसे पुष्प का नर जननांग कहा जाता है, नर जननांग, जननांग कहा जाता है, ठीक है। तथा एक दलपुंज होते हैं और बाह्य दलपुंज होता है, ठीक है। तो जो दलपुंज होते हैं और जो बाह्य दलपुंज होते हैं इन्हें पुष्प का सहायक अंग कहा जाता है। यानी कि पूछा जा सकता है कि पुष्प के सहायक अंग कौन कौन से होते हैं, तो जो पुष्प के सहायक अंग होते हैं उन्हें कहा जाता है दलपुंज और बाह्य दलपुंज। यानी कि पुष्प के सहायक अंग कौन कौन से हुए, तो पुष्प के जो सहायक अंग होते हैं उन्हें दलपुंज होते हैं और बाह्य दलपुंज होते हैं। तो पुष्प के सहायक अंग कौन हुए, सहायक, सहायक अंग, यानी कि पुष्प के सहायक अंग कौन कौन से हुए, तो पुष्प के सहायक अंग होते हैं दलपुंज और बाह्य दलपुंज। तथा पुष्प के जननांग कौन कौन से होते हैं, तो पुष्प के क्या होते हैं, जननांग होते हैं, जननांग। पुष्प के जननांग मतलब ये जनन की क्रिया में भाग लेते हैं। जनन क्रिया में कौन कौन से भाग लेते हैं, जायांग और पुमंग, इसलिए जायांग होते हैं, ठीक है। तथा जो दलपुंज और बाह्य दलपुंज होते हैं ये सहायक अंग लेते हैं, होते हैं, ये पुष्प को सहारा प्रदान करते हैं जनन क्रिया में, ठीक है साथियों। तो इनका हम अलग अलग से अध्ययन करेंगे कि जायांग में क्या, जायांग कितने भागों में बटा होता है, पुमंग कितने भागों में बटा होता है, दलपुंज क्या होता है और बाह्य दलपुंज क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि जायांग होता क्या है। सबसे पहले हम समझते हैं कि जायांग, सबसे पहले हम समझते हैं कि जायांग क्या होता है, जायांग किसे कहते हैं। पहले ये समझते हैं कि जायांग होता क्या है, जायांग का कार्य क्या होता है। जायांग तो पुष्पों में पाया जाता है, परंतु जायांग का कार्य क्या होता है, क्या पुष्पों में जायांग की आवश्यकता होती है, क्या आवश्यक है पुष्पों के लिए? जी हाँ, तो जायांग होता है ये पुष्पों में मुख्य भूमिका निभाता है, इसलिए जायांग जो होता है यह पुष्प का, थोड़ा लिख लेते हैं इसमें, लिख लेते हैं, यह पुष्प का, यह पुष्प का मादा, मादा जननांग होता है, मादा जननांग होता है। यह पुष्प का मादा जननांग होता है जो जनन की क्रिया में भाग लेता है। तथा जो जायांग होते हैं साथियों, जो जायांग या स्त्री केसर होता है यह तीन भागों में बटा होता है। कितने भागों में बटा होता है? तो यह तीन भागों में बटा होता है, यानी कि जो जायांग होगा यह तीन भागों में बटा होगा। जो सबसे ऊपर का जायांग का जो सबसे ऊपरी भाग होता है इसे बोला जाता है वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र। तथा जो मध्य का भाग होता है यानी कि जो पुमंग यानी कि जो जायांग के मध्य का भाग होता है उसे बोला जाता है वर्तिका, वर्तिका। तथा जो सबसे नीचे का भाग होता है इसे बोला जाता है अंडाशय, अंडाशय।
ठीक है, यानी कि जो एक पुष्प होता है, पुष्प में जो जायांग होता है, जायांग तीन भागों में बटा होता है। जो जायांग का सबसे ऊपरी भाग होता है इसे बोला जाता है वर्तिकाग्र, तथा जो मध्य में पाया जाता है उसे बोला जाता है वर्तिका, तथा जो सबसे नीचे का भाग होता है जायांग के उसे बोला जाता है अंडाशय। इस प्रकार से एक जायांग तीन भागों में बटा होता है, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। चलिए इसे हम चित्र के माध्यम से समझते हैं। ठीक है, ठीक है साथियों, ये जो भाग दिख रहा है इसे बोला जाता है वर्तिकाग्र। ये जो पूरी संरचना आपके सामने दिख रही है, इस पूरी संरचना को, जो संरचना आपको दिखाई दे रही है चित्र में, इस पूरे संरचना को बोला जाता है जायांग। इस पूरे संरचना को जायांग यानी कि स्त्री केसर कहा जाता है। जो पुष्प के जननांग होते हैं, जनन की क्रिया में भाग लेते हैं, तो इन्हें तीन भागों में बांटा गया है। जो सबसे ऊपर का भाग दिखाई दे रहा है, जो सबसे ऊपर का जो भाग है यानी कि जायांग के जो सबसे ऊपरी भाग होता है, इसे बोला जाता है वर्तिकाग्र। वर्तिकाग्र इसे बोला जाता है वर्तिकाग्र। तथा जो ये मध्य का भाग है इसे बोला जाता है वर्तिका, वर्तिका। तथा ये जो आपको अंडा जायांग के आधार पर जो फूला हुआ भाग दिखाई दे रहा है इसे बोला जाता है अंडाशय, अंडाशय। इस प्रकार से एक जायांग के तीन भाग होते हैं, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। यानी कि जायांग का जो सबसे ऊपरी भाग होता है इसे वर्तिकाग्र कहा जाता है, तथा जो मध्य का भाग होता है इसे वर्तिका कहा जाता है, और जो आपको सबसे नीचे भाग आधार पर जो फूला हुआ भाग दिखाई दे रहा है इसे बोला जाता है अंडाशय। इस प्रकार से एक पुष्प में जो जायांग होता है वो तीन भागों में बटा होता है, यानी कि वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। ठीक है साथियों, तो आपको एक स्क्रीनशॉट लेना हो, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तो रफ करते हैं। ठीक है, तो इनका हम अध्ययन करेंगे कि वर्तिकाग्र का कार्य क्या कार्य होता है, वर्तिका का क्या कार्य होता है और अंडाशय का एक पुष्प में क्या कार्य होता है, ये लोग क्या कार्य करते हैं। ठीक है साथियों, इसे रब करते हैं। वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र, ठीक है, वर्तिकाग्र। देखिए साथियों, एक पुष्प जो होता है वो पुष्प होता है, पुष्प में पाया जाता है स्त्री केसर। स्त्री केसर जो होता है वो तीन भागों में बटा होता है, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। तो जो वर्तिकाग्र होता है इसका क्या कार्य होता है उसका हम सब अध्ययन करेंगे कि वर्तिकाग्र का क्या कार्य होता है। साथियों जो देखिए, जो वर्तिकाग्र होता है, जो वर्तिकाग्र होता है उसकी पुष्प में कुछ इस प्रकार से संरचना होती है। ये जो संरचना आपको दिखाई दे रही है इसे बोला जाता है वर्तिकाग्र। संरचना आपको दिखाई दे रही है इसे बोला जाता है वर्तिकाग्र। ये जो वर्तिकाग्र होता है इसका पुष्प में केवल कार्य होता है कि परागकण को चिपका कर रखना ताकि पर, ताकि परागण की क्रिया संपन्न हो सके साथियों। ये इसका क्या कार्य होता है, ये परागकण को अपनी ओर आकर्षित करके इसे चिपका कर रखता है ताकि परागकण कहीं दूसरी जगह न जा सके। ठीक है साथियों, यानी कि जो परागकण होता है ये परागकण के सॉरी जो वर्तिकाग्र होता है ये परागकण के अवतरण मंच का कार्य करता है। यानी कि वर्तिकाग्र यह यह परागकण यह परागकण के परागकण के अवतरण मंच का अवतरण अवतरण मंच का कार्य करता है, कार्य करता है। यह परागकण के अवतरण मंच का कार्य करता है। यानी कि जो वर्तिकाग्र होता है इसका कार्य होता है कि परागकण को अपने ऊपर चिपका कर रखना ताकि परागण की क्रिया संपन्न हो सके। यानी कि यह परागकण के अवतरण मंच का कार्य करता है। ठीक है, इसका तथा इसकी जो एक ऐसा दिखाई पड़ता है तो यह एक घंटी समान संरचना होती है। यानी कि जायांग के शीर्ष पर, जायांग के शीर्ष पर, सॉरी जायांग के शीर्ष पर एक घंटी समान, एक घंटी समान, एक घंटी समान संरचना होती है, संरचना होती, ठीक है। यानी कि जो वर्तिकाग्र होता है यह जायांग के शीर्ष भाग पर यानी कि सबसे ऊपरी भाग पर एक घंटी समान संरचना होती है जिसे हम सब वर्तिकाग्र कहते हैं। इसका जो कार्य होता है परागकण के अवतरण मंच का कार्य करती है। यानी कि जो परागकण होता है इसे चिपका कर रखती है ताकि परागण की क्रिया संपन्न हो सके। ठीक है, तो इसे रब करते हैं। यानी कि जो वर्तिकाग्र होता है इसका एक विशिष्ट कार्य होता है परागकण को चिपका कर रखना ताकि परागण की क्रिया संपन्न हो सके। ठीक है साथियों, तो हम अध्ययन करते हैं। अब जो पुष्प का दूसरा भाग, जायांग का दूसरा भाग होता है वर्तिका। वर्तिका का हम सब अध्ययन करते हैं कि वर्तिका का जायांग में क्या कार्य होता है। ठीक है, तो जैसे साथियों आपको चित्र में दिखाई दे रहा होगा।
ये जो पूरी संरचना दिखाई दे रही है आपको जायांग है। जायांग में तीन भाग होते हैं, वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। तो जो ये मध्य का भाग आपको दिखाई दे रहा है साथियों, अगर इसे हम रफ कर दें ऊपर और नीचे, ठीक है, तो जो मध्य का आपको भाग दिखाई दे रहा है इसे बोला जाता है जायांग, इसे सॉरी इसे बोला जाता है वर्तिका, इसे बोला जाता है वर्तिका। यानी कि जो वर्तिका होती है वो वर्तिकाग्र तथा अंडाशय के मध्य पाई जाती है तथा यह एक नली के समान संरचना है, जैसे आपको दिखाई दे रही है, यह एक नली के समान क्या होती है, संरचना होती है, ठीक है। यानी कि यह एक, यह एक नली के समान, नली के समान संरचना होती है, संरचना, संरचना होती है, होती है जो, जो ऊपर वर्तिकाग्र तथा नीचे अंडाशय से जुड़ी होती है, जो वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र तथा अंडाशय के मध्य, अंडाशय के मध्य पाई जाती है, पाई जाती है। यानी कि जो वर्तिका होता है यह वर्तिकाग्र तथा अंडाशय के मध्य पाई जाती है तथा यह एक नली के समान संरचना है, जैसे आपको चित्र में दिखाई दे रहा होगा यह एक नली के समान संरचना होता है। इसका जो कार्य होता है वर्तिकाग्र और अंडाशय को आपस में जोड़ने का कार्य होता है, ठीक है। यानी कि यह एक नली के समान संरचना होती है, जैसे आपको दिख रहा होगा, और यह वर्तिकाग्र तथा अंडाशय के मध्य पाई जाती है, ठीक है। तो हम जाएंगे तीसरे भाग का अध्ययन करते हैं, ये अंडाशय क्या कैसा होता है, इसका क्या कार्य होता है। यानी कि जो जायांग का तीसरा भाग होता है, तीसरे भाग को कहा जाता है अंडाशय, अंडाशय। जायांग का तीसरा जो भाग होता है इसे बोला जाता है अंडाशय। देखिए साथियों, जो अंडाशय होता है ये स्त्री केसर के आधार पर जो फूला हुआ भाग होता है या जायांग के आधार पर जो आपको फूला हुआ भाग दिखाई देता है इसे बोला जाता है अंडाशय। अंडाशय के अंदर साथियों बीजांड पाए जाते हैं, अंडाशय के अंदर बीजांड पाए जाते हैं जो परागण के पश्चात या निषेचन के पश्चात बीज में परिवर्तित हो जाते हैं। यानी कि जो बीजांड पाया जाता है साथियों, जो बीजांड पाया जाता है यह निषेचन के पश्चात बीज बन जाता है, निषेचन के पश्चात यानी कि सीड्स या बीज बन जाता है, ठीक है। तथा जो अंडाशय होता है यह फल में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। यानी कि जो अंडाशय होता है वो फल में परिवर्तित हो जाता है तथा अंडाशय के अंदर जो बीजांड पाए जाते हैं, ये जो बीजांड आपको दिखाई दे रहा है ये बीज में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। जो अंडाशय होता है यानी कि स्त्री केसर के आधार पर, स्त्री केसर, स्त्री केसर के आधार पर, आधार पर फूला हुआ भाग, फूला हुआ भाग अंडाशय कहलाता है, अंडाशय कहलाता है। यानी कि स्त्री केसर के आधार पर जो ये फूला हुआ आपको भाग दिखाई दे रहा है, इस भाग को बोलते हैं अंडाशय, ठीक है। तथा निषेचन के पश्चात, तथा निषेचन के पश्चात, निषेचन के पश्चात, निषेचन के पश्चात जो आपको अंडाशय दिखाई दे रहा है यह फल में परिवर्तित हो जाता है। निषेचन के पश्चात अंडाशय, अंडाशय, निषेचन के पश्चात अंडाशय फल में तथा अंडाशय फल में तथा बीजांड, बीजांड बीज में परिवर्तित हो जाते हैं, बीजांड बीज में, बीज में परिवर्तित हो जाते हैं, परिवर्तित हो जाते हैं, ठीक है। यानी कि जो अंडाशय होता है, अंडाशय केवल जो स्त्री केसर के जो आधार पर फूला हुआ भाग दिखाई देता है उसे अंडाशय कहते हैं। तथा अंडाशय के अंदर बीजांड पाए जाते हैं, अंडाशय के अंदर बीजांड पाए जाते हैं जो निषेचन के पश्चात बीज में परिवर्तित हो जाते हैं तथा जो अंडाशय होता है यह फल में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है साथियों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।